नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज है। साथियों बताना चाहेंगे, यदि आपने ट्वेल्थ पास करके डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन या फिर डीएलएड या फिर आपने जीबीटी, एसटीसी और यहाँ तक कि साथियों यदि आपने बीएड किया हुआ है, ग्रेजुएशन किया हुआ है, पोस्ट ग्रेजुएट हैं आप, तो आप भी फॉर्म आवेदन कर सकते हैं। बताना चाहेंगे शिक्षक भर्तियों पर यह वैकेंसी है जो कि अपने आप में एक बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। देख सकते हैं साथियों आप इसमें टीजीटी हिंदी है, टीजीटी संस्कृत के पद इसमें शामिल है, टीजीटी मैथ्स है, टीजीटी एसएसटी है, पीआरटी लेवल पर है, केजी टीचर है जो कि बाल वाटिका टीचर है, स्पेशल एजुकेटर है, स्कूल काउंसलर है, लैब असिस्टेंट है जो कि सेकेंडरी साइंस लैब में है, ऑफिस असिस्टेंट है और वहीं पर स्कूल नर्स की भी इसमें वैकेंसी है। साथियों बताना चाहेंगे आपको ये जो वैकेंसी है ये परमानेंट है या कॉन्ट्रैक्चुअल है, तो ये मैं आपको क्लियरली बताना चाहूँगा। ये कॉन्ट्रैक्चुअल स्तर पर ये वैकेंसी है जो कि कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर इसका ये दिया हुआ है। कहाँ से ये नोटिफिकेशन जारी हुई है तो मैं बताना चाहूँगा आपको, recruitment notification for the post of teaching and non teaching staff at any children school, जो कि चाणक्यपुरी न्यू दिल्ली से ये वैकेंसी नोटिफिकेशन रिलीज हो चुकी है। जी हाँ, जानते हैं आगे की क्या क्या इनकी मतलब कि इनकी क्वालिफिकेशन है, एज क्राइटेरिया कैसे है, क्या आपको ये फॉर्म ऑफलाइन भरना है या फिर ऑनलाइन भरना है, फीस कितनी है, जो जितने भी जो आपके क्वेश्चंस हैं उन सभी को इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको क्या क्या इसमें मिलने वाला है और इसमें क्या क्या आपका जो वेतन है वो भी इसमें दिया हुआ है, इसमें मेंशन किया हुआ है। आप देख सकते हैं साथियों, TGT Hindi, TGT social science and TGT Sanskrit, जिनका जो मंथली पे जो वेतन है वो उस तीनों का, तीनों सब्जेक्ट का जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स है इन सभी का एक दिया हुआ है। जी हाँ, देख सकते हैं पचास हज़ार यानी कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ इसमें दिया हुआ है। जिसमें यदि हम क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया की बात करें तो आपको बताना चाहूँगा BA degree studies at regular course होनी चाहिए जो कि qualified with at least sixty प्रतिशत मार्क्स के साथ में होनी चाहिए, रिलेवेंट सब्जेक्ट यानी कि संबंधित सब्जेक्ट के साथ में जो कि मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट या फिर मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से की होनी चाहिए। साथ में देख सकते हैं बीएड यानी कि bachelor of education in relevant subject and regular course of qualified with at least पचास प्रतिशत अंक आपके होने चाहिए, जो कि साथियों बीएड होनी चाहिए या फिर बीएलएड जो भी मतलब कि समकक्ष डिग्री है इसके वो आपके पास में होनी चाहिए, लेकिन 50 प्रतिशत अंकों के साथ में वो डिग्री आपके पास में होनी चाहिए। जी हाँ साथियों, और बात बताना चाहेंगे should have studied the relevant subject जो दो, जो कि सीनियर सेकेंडरी ऑल्सो इसमें दी हुई है। साथ में एज क्राइटेरिया की बात करें तो एज देख सकते हैं बिटवीन 21 यानी कि 21 साल से 50 साल जो कि एक जनवरी एक सॉरी एक जुलाई 2024 तक हो जानी चाहिए, यानी कि 1 जुलाई 2024 से 24 तक आप 50 के होने 50 तक आपकी एज होनी चाहिए, 50 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और मैं मिनिमम इसमें 21 साल दी हुई है। नोट कर सकते हैं आप इसमें जो कि the upper of age limit, इसमें ये कुछ नॉलेज दी हुई है आप सभी के लिए, यदि आप पढ़ सकते हैं इसे। टीजीटी मैथ्स की बात करें तो रिलेवेंट सब्जेक्ट से BSc degree study regular course होनी चाहिए, क्वालिफाइड एटलीस्ट 60% मार्क्स के साथ में, यानी कि बीएससी आपकी टीजीटी के साथ में होनी चाहिए। इसमें भी सेम आपको वेतन दिया जाएगा पचास हज़ार। और बैचलर ऑफ एजुकेशन जो कि सेम प्रोसेस है जो कि मैंने अभी आपको बताया पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही, इसमें भी वही क्वालिफिकेशन दी हुई है, सिर्फ सब्जेक्ट इसमें अलग किया हुआ है। जी हाँ, प्राइमरी टीचर की यदि बात करें तो प्राइमरी टीचर आप देख सकते हैं पीआरटी लेवल पर, जिसका वेतन चालीस हज़ार रुपये इसमें दिया हुआ है। इसकी यदि हम बात करें तो a bachelor's degree completed as a regular course from a recognise sorry university recognise by the government of India, यानी कि या यूजीसी या फिर AICTE with minimum 55 प्रतिशत मार्क्स इन एग्रीगेट, यानी कि पचपन प्रतिशत अंकों के साथ में यूजीसी से या फिर एआईसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त या फिर भारत केंद्र सरकार से मान्यता प्राप्त डिग्री डिग्री कॉलेज या फिर विश्वविद्यालय इंस्टीट्यूट संस्थान से बैचलर डिग्री आपकी पास होनी चाहिए, जो कि इसमें 50 प्रतिशत अंकों के साथ में होनी चाहिए यदि आप पीआरटी के लिए आवेदन करना चाहते हैं। बीएड डिग्री आपके पास में कंपलसरी होनी चाहिए और इसमें दी हुई है नेशनल एनसीटीई के थ्रू आपकी बीएड होनी चाहिए, जो कि 50 प्रतिशत अंकों के साथ में ये भी होनी चाहिए। साथियों इसमें ट्वेल्थ यानी कि इसमें साथियों बीएड के लिए क्वालिफिकेशन दी हुई है। ऐसा नहीं है कि इसमें आप यदि आप मतलब कि साथियों बैचलर ऑफ एजुकेशन पर आवेदन कर सकते हैं, इसमें डीएलएड या डीएलएड के लिए इसमें कोई भी इसमें दी हुई नहीं है जानकारी। बाल वाटिका टीचर की बात करें तो बाल वाटिका के लिए साथियों आप बताना चाहूँगा बारहवीं पास होनी चाहिए और साथ में 50-55 प्रतिशत अंकों के साथ में आपकी सीनियर सेकेंडरी होनी चाहिए। अब बात करते हैं इसमें क्वालिफिकेशन की, तो इसमें क्वालिफाइड डिप्लोमा होना चाहिए, मॉन्टेसरी या फिर nursery teacher training diploma in elementary education. जी हाँ, ये आ गया साथियों डीएलएड यानी कि डीएलएड जीबीटी जो कि एसटीसी कई राज्यों में अलग अलग नामों से ये कोर्स होता है और ये देख सकते हैं डिप्लोमा होता है। Diploma in early childhood special care, BEd nursery and regular courses. जी हाँ, देख सकते हैं इसमें आप। और इसमें अगर एज की बात करें तो एज इसमें 21 साल से 50 ईयर्स इसमें एज रखी गई है, जो कि सेम प्रोसेस है। इसमें 1 जुलाई 2024 तक आपकी एज काउंट की जाएगी। स्पेशल एजुकेटर की बात करें तो स्पेशल एजुकेटर को चालीस हज़ार वेतन दिया जाएगा। ग्रेजुएट ग्रेजुएट होनी चाहिए, साथ में विद बीएड होनी चाहिए। यदि आपने साथ ही इंटीग्रेटेड किया हुआ है तो भी ये चल जाएगा इसमें इंटीग्रेटेड। और इसमें देख सकते हैं BEd with two year diploma in special education, post graduate professional diploma in special education. इसमें कई क्वालिफिकेशन इसमें दी हुई है जो कि और में दी हुई है, यानी कि अथवा में दी हुई है। और बाकी की आप चेकआउट जरूर कीजिएगा। स्कूल नर्स की बात करें तो चालीस हज़ार रुपये इसमें वेतन दिया जाएगा। और साथियों Four years bachelor of science nursing से होनी चाहिए, three year general nursing diploma in nursing completed, ये सभी इसकी क्वालिफिकेशन है जो कि स्कूल नर्स के लिए है। और साथ में यदि हम बात करें स्कूल काउंसलर की तो उसमें मास्टर डिग्री साइकोलॉजी से या फिर चाइल्ड डेवलपमेंट से होनी चाहिए, या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर डिप्लोमा होना चाहिए। इक्कीस एज, एज क्राइटेरिया सभी की सेम है। लैब असिस्टेंट सेकेंडरी की बात करें तो बीएससी विद फिजिक्स के साथ में चाहिए और एज लिमिट इक्कीस से पचास है, एक्सपीरियंस होना चाहिए और स्कूल वुड डिजायरेबल में होना चाहिए। यदि हम इसका वेत-, इसके वेतन की बात करें तो पैंतीस हज़ार यानी कि थर्टी फाइव थाउजेंड आपको इसमें वेतन दिया जाएगा। ऑफिस असिस्टेंट की बात करें तो चालीस हज़ार रुपये दिया जाएगा। बैचलर डिग्री होनी चाहिए जो कि adequate knowledge of clerical duties की होनी चाहिए। Ability of respond independently in English में होनी चाहिए या, और ये आप पूरी क्वालिफिकेशन पढ़ सकते हैं, उसके बाद में आप भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। How to apply, apply कैसे करना है आपको, आपको मैं बताना चाहूँगा। इसमें आपको एनसीएस दिल्ली इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और देख सकते हैं। उसके बाद में duly filled application form along with, यानी कि साथ ही ऑफलाइन ये आपका एग्जाम होने वाला है, यानी कि ऑफलाइन ये फॉर्म है आपका जो कि आपको फॉर्म डिप्लोमा यहीं से मिलेगा और उसके बाद में आपको उस फिल करके नहीं अपने सभी डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं और भेज देने हैं चौबीस मई दो हज़ार चौबीस तक, जो कि दोपहर दो बजे तक इसमें दिया हुआ है। आप मेल, मेल भी कर सकते हैं और बाकी क्या हम जान आप देख सकते हैं इसमें फीस आप देख सकते हैं साथियों। इसमें फ़ीस की यदि बात करें तो ट्रांसफ़र रुपीज़ सौ यानी कि सौ रुपये electronically to school bank account, account name and इस नाम से आपको जमा करने हैं, इस नाम से आपको पे करने हैं। Navy children school account number इतना है, ये I F S C ये है और ये एक्सिस बैंक का अकाउंट है, ब्रांच जो कि दरियागंज नई दिल्ली में है। और उसके बाद में आप आवेदन कर सकते हैं। Email scan and application form भी आप कर सकते हैं। अपने सभी डॉक्यूमेंट्स अटैच करने के बाद में इस ऑफिशियल आपको ईमेल आईडी पर भेज देने हैं दोपहर दो बजे तक चौबीस मई दो हज़ार चौबीस को। जी हाँ, hard copies and duly filled application form along with relevant document of educational qualification and electronic payment teacher sorry details can be submitted at the school gate by. हाँ साथियों बताना चाहेंगे स्कूल गेट पर भी आपको ये वहाँ पर कंपलसरी जमा करना होगा। इसमें ये दिया हुआ है तो आप एक बार ज़रूर चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। बाकी की जानकारी भी एग्जामिनेशन की बात करें तो साथ ही एग्जामिनेशन इसमें होना होगा आपका, जो कि आठ जून दो हज़ार चौबीस को शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स किए जाएंगे, उन्हीं का एग्ज़ाम इसमें किया जाएगा। और बाकी की यदि हम बात करें तो ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ये आपको डाउनलोड करना है इसी वेबसाइट पर, वहीं पर जा कर के आपको ये फॉर्म मिल जाएगा। इच्छुक एवं योग्य अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं देश भर से। यदि आपने के पास में क्वालिफिकेशन है और आप भी टीचर भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है साथियों। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलता है इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।